आपास्टो जी मारे बास बहुत बड़ी देस्टिमनी है 15 साल से ये भाई पागल था और आपास्टो जी से बेड़िों से बांद कर इस बीटिंग में लाया गया और ये बता रहे हैं ना तो ये कुछ समझता था और ना ये कुछ करता था कोई इसको बोलता था तो ये पागलों जैसे हरकते करता था भाग जाता था इसको पेड़ियों से अभी भी बांदा हुआ है लेकिन जैसे ही आपने कहा के वोलंटीर पीछे जाकर चेक करो लोग चंगे हो चुके हैं ये भाई समझना शुरू हो चुके है और आपसाजी पाग आपसाजी कुछ भी नहीं समझता था अभी आप इसको बोलो कि अपने हाथ उठाओ तो ये अपने हाथ उठाता है देखो देखो बहुत बढ़ा परमिश्वन ने काम किया यू कन सी लुक नाई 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 महाँ बादे जिजडरी खाना नहीं दिंदग ये थाला बोंडो जिजडरी सी खाना नहीं दिंदग इसका खोलना है अभी खोलो इसको अठाग कुलिया देऊ चाबी लाओ और खोल दो जाबी लाव आर अरे खियाओ आललुयाँ अज यहाँ येश्य की समर्थ काम कर रही है जनzessी पुली वव्ट कहा मज़त चंग पर करने वाल काम कर रही है चंग चंग येह मान सी नोगा चंग पर फैनसी है चंग पुली हो इस येहाद येश्य मां शी अहाद और आज इसकी पात्य है दनाई बीनी जींद रिया के उजावाई हलो, हलो, हाथ उठो, हाथ आललुया देखो, शेतान ने ताले पुरी अच्छी तरह से बांदे हुए शेताना नाइमा बड़ी माश्ची को ठाला हना जोर से तारीफ करो, प्रभू ने फ्री किया, इसको अजाद किया जोर से तारीफ करो, जोर से जैसा की परमेश्वर के वचन पवितर बाइबल मर्कुस उसके पांच ध्याए में लिखा है कि येश्व मसी को ग्रसीनियों के देश में एक मनुश्य मिला जिसमें अशुद आत्मा रहती थी और कोई भी उसे वश में नहीं कर सकता था उसे संगलो और बेडियों से बांदा जाता था और वह उन्हें तोड़ देता था लेकिन जब उसने येश्व मसी को देखा तो उसके पैरों में गिर गया और कहने लगा है परमपरधान के पुत्र येश्व मुझे पीडा ना दे इसी तरह से परमेश्वर ने अपने दास प्रेरित रमन हंस जी के द्वारा इस भाई को बेडियों और संगलो से छुटकारा दिया यह तालों और बेडियों से बांदा गया लेकिन परमेश्वर अपने दास को यहां लेकर आया और इसे मुक्ति दिलाई आमेन 01-60-500-8000